Hello children, today in this video we will discuss about question of exercise 26 from unit 7 multiple operations. आज इस वीडियो में हम unit 7 मल्टीपल ऑपरेशंस की एक्सरसाइज 26 के क्वेश्चन करना सीखेंगे। So this is first question. Mister Pandey earns rupees forty nine thousand eight hundred per month. Mister Pandey एक महीने में forty nine thousand eight hundred rupees कमाते हैं। Mrs Pandey earns rupees fifty thousand per month और मिसेस पांडे एक महीने में फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ कमाते हैं। Who earns more, कौन ज़्यादा कमाता है, एंड बाय हाउ मच, और कितना ज़्यादा कमाता है, ये हमें फाइंड करना है। सबसे पहले हमने ये देखा कि ये वर्ड प्रॉब्लम है, इसलिए हमें स्टेटमेंट लिखना होगा। So first statement is earning of Mister Pandey. Mister Pandey की अर्निंग हमें दी हुई है क्वेश्चन में rupees forty nine thousand eight hundred. Next statement is earning of Mrs Pandey. ये भी हमें क्वेश्चन में गिवन है रुपीज़ फिफ्टी थाउजेंड, हमने ये लिख दिया। अब यहाँ हमें ये देखना है कि दोनों में से कौन ज़्यादा कमाता है। Mister Pandey forty nine thousand eight hundred rupees कमाते हैं और मिसेस पांडे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ कमाती है। दोनों में से फिफ्टी थाउजेंड बड़ा नंबर है बिकॉज ये भी फाइव डिजिट नंबर है और ये भी फाइव डिजिट नंबर है, बट इसका फर्स्ट डिजिट फोर है और इसका फर्स्ट डिजिट फाइव है, तो फाइव बड़ा नंबर है, इसलिए फिफ्टी थाउजेंड बड़ा होगा। इट मीन्स मिसेस पांडे ज़्यादा कमाती हैं, तो हम यहाँ यही लिखेंगे Mrs Pandey earns more. Mrs Pandey ज़्यादा कमाती हैं। अब यहाँ हमें ये भी बताना है कि कितना ज़्यादा कमाती है। इसके लिए हम फिफ्टी थाउजेंड में से forty nine thousand eight hundred को सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो हम यहाँ सब्ट्रैक्ट कर देते हैं rupees fifty thousand forty nine thousand eight hundred and subtract. हमने यहाँ सब्ट्रैक्ट ही क्यों किया, इसे हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं।
अगर मिसेस पांडे टेन रुपीज़ कमाती है और मिस्टर पांडे एट रुपीज़ कमाते हैं तो मिसेस पांडे ज़्यादा कमा रही हैं बिकॉज़ वो टेन रुपीज़ कमा रही हैं, और कितना ज़्यादा कमा रही हैं तो टू रुपीज़ ज़्यादा कमा रही हैं। कैसे? हमने टेन में से एट को सब्ट्रैक्ट किया तो आंसर टू आया। इसी तरीके से हम यहाँ बड़े नंबर में से छोटे नंबर को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें आंसर मिल जाएगा। ज़ीरो में से ज़ीरो सब्ट्रैक्ट होगा तो ज़ीरो, यहाँ भी ज़ीरो, ज़ीरो में से एट सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकता तो टेन में से एट सब्ट्रैक्ट करेंगे, टेन में से एट सब्ट्रैक्ट होगा तो टू, अब यहाँ नाइन ही बचेगा, नाइन में से नाइन सब्ट्रैक्ट होगा तो ज़ीरो, यहाँ फोर ही बचेगा, फोर में से फोर सब्ट्रैक्ट होगा तो zero. It means two hundred rupees. तो हम यहाँ लिख देंगे Mrs Pandey earns rupees two hundred more than Mr. Pandey. It means Mrs. Pandey two hundred rupees ज़्यादा कमाती है मिस्टर पांडे की तुलना में। मिसेस पांडे टू हंड्रेड रुपीज़ ज़्यादा कमाती है मिस्टर पांडे की तुलना में। तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को समझ सकते हैं।